नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। ऑसम collectives में आप सभी दर्शकों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, एक बार फिर उपस्थित हूँ बेहद ही महत्वपूर्ण विषय के साथ। दोस्तों, शरद पूर्णिमा की रात लग रहा है चंद्र ग्रहण। चंद्रमा को खीर का भोग लगाने से पहले आपको ये महत्वपूर्ण जानकारी अवश्य जान लेनी चाहिए। इससे पहले कि हम वीडियो में आगे बढ़ें, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि इसी तरह की महत्वपूर्ण जानकारियाँ हम आपके लिए समय से लाते रहेंगे। दोस्तों, शरद पूर्णिमा पर साल का अंतिम चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है, जबकि शरद पूर्णिमा के दिन खीर बनाने और इसे चंद्रमा की रोशनी में रखने की विशेष महत्व होता है। लेकिन इस बार चंद्र ग्रहण लगने के कारण लोगों के मन में उलझन है कि शरद पूर्णिमा पर कब और कैसे मनाएं खीर। आज के इस वीडियो में इस महत्वपूर्ण बा-, बात के बारे में आपको जानकारी प्राप्त होगी। शरद पूर्णिमा 28 अक्टूबर को है, साथ ही इस दिन साल का अंतिम चंद्र ग्रहण भी लगने जा रहा है। शरद पूर्णिमा को लेकर मान्यता है कि इस दिन चंद्रमा अपनी 16 कलाओं से परिपूर्ण होता है और अमृत बरसाता है, इसलिए इस दिन खीर बनाकर चंद्रमा की रोशनी में रखने की परंपरा सदियों से चली आ रही है। कहते हैं इस खीर को प्रसाद रूप में ग्रहण करने से आरोग्य की प्राप्ति होती है और चंद्रमा के प्रतिकूल प्रभाव से मुक्ति मिलती है। लेकिन इस बार शरद पूर्णिमा को चंद्र ग्रहण भी लग जाने से दुविधा की स्थिति बनी हुई है। चंद्रमा को खीर कब और कैसे अर्पित करें और कब इसे ग्रहण करें। दोस्तों, चंद्र ग्रहण का समय रविवार 29 अक्टूबर को छह बजकर पैंतीस मिनट पर सूर्योदय होगा और चंद्रोदय का समय 28 अक्टूबर शनिवार शाम में पाँच बजकर बीस मिनट पर होगा। चंद्रग्रहण का सूतक काल शाम में चार बजकर बारह मिनट से आरंभ हो जाएगा। चंद्र ग्रहण आरंभ होने का समय रात में एक बजकर पाँच मिनट से होगा और दो बजकर चौबीस मिनट पर ग्रहण समाप्त भी हो जाएगा। चंद्र ग्रहण मेष राशि में लगने जा रहा है। इस दिन शरद पूर्णिमा भी है और शरद पूर्णिमा के दिन खीर बनाने का विशेष महत्व है। इस दिन खीर बनाने से पहले आप जो दूध लेकर आएं उसे सूतक शुरू होने से पहले तुलसी के पत्ते व कुश डाल दें। सूतक काल के दौरान फिर आप खीर बना सकते हैं। साथ ही आप खीर बनाकर भोग लगाकर सकेंगे और चंद्रग्रहण शुरू होने से पहले इस खीर को आप चंद्रमा की रोशनी में रख सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे कि ग्रहण शुरू होने से पहले खीर वहां से हटा लें। यदि संभव हो तो आप चंद्रमा के मोक्ष के बाद ही खीर को रख दें और सूर्योदय होने से पहले इसे हटा लें। चंद्रग्रहण से पहले यानी सूतक काल में यदि आप खीर को चंद्र चंद्रमा की रोशनी में रखते हैं तो इस बात का ख्याल रहे कि खीर उतनी ही बनाएं जो सूर्य ग्रहण, अ, शुरू होने से पहले ख़त्म हो जाए, क्योंकि ग्रहण शुरू होने के बाद वह दूषित हो जाएगी। तो दोस्तों, आशा करती हूँ आज की जानकारी आपको बेहद महत्वपूर्ण लगी हो। तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद दोस्तों, राधे राधे।